नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का samyak के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। और आज हम बात कर रहे हैं CET यानी कि समान पात्रता परीक्षा। जी हां, कल शाम को ही इसका नोटिफिकेशन आया है, पूरा परिपत्र जारी किया गया है, जिसके तहत राजस्थान में जो तकनीकी अगर परीक्षाएं हैं उनको छोड़ दें तो जितनी भी गैर तकनीकी पद हैं जिनकी परीक्षाएं ली जाती थी, कुछ ली जाती थी जो मंत्रालयिक बोर्ड है उसके द्वारा, अधीनस्थ बोर्ड के द्वारा, और कुछ जो एग्ज़ाम थी वो कंडक्ट करवाई जाती थी RPSC के द्वारा, तो उन सभी जो एग्ज़ाम्स हैं उनको मर्ज कर दिया गया है और उन सभी के लिए एक पात्रता परीक्षा करवाने का निर्णय लिया गया है। बिल्कुल आप जो देख रहे हैं CET यानी कि समान पात्रता परीक्षा, इसका आयोजन करवाने का निर्णय लिया है राजस्थान सरकार ने। बड़ी अच्छी बात है, हालांकि इसके कुछ नुकसान भी हैं। क्या इसके फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है और क्या इसका स्वरूप रहेगा, कैसी ये परीक्षा होगी, कौन-कौन सी एग्ज़ाम या कौन-कौन से पदों के लिए ये परीक्षा करवाई जाएगी, उन सभी बातों पर चर्चा करते हैं। बने रहिएगा वीडियो के एंड तक। चलिए देखते हैं आगे इस परीक्षा के लिए। सबसे पहले बात करते हैं कि ये क्या है CET. क्या इस परीक्षा के बाद कोई परीक्षा नहीं होगी? सबसे पहला सवाल जो है हम देखते हैं कि यही आता है विद्यार्थियों के मन में कि क्या इस एग्ज़ाम के प्राप्तांकों के आधार पर सीधा सिलेक्शन हो जाएगा? बिल्कुल नहीं, ऐसी कोई बात है नहीं। ये एक तरीके से प्रीलिम्स है, यानी कि ये क्या है, प्रारंभिक परीक्षा होगी, जिसके बाद जिस पद के लिए भी भर्ती की जाएगी उसकी अलग से परीक्षा होगी, जो कि क्या होगी, मुख्य परीक्षा होगी। और इसमें जो अंक मिलेंगे आपको, यानी कि CET समान पात्रता परीक्षा में जो प्राप्तांक हैं आपके, उसके आधार पर योग्यता का निर्धारण किया जाएगा कि फला पद के लिए इतने प्राप्तांक वाले अभ्यर्थी योग्य हैं। तो अगर आप उस कैटेगरी में आते हैं, यानी कि अगर 100 में से 60 से 70 के बीच जिनके अंक हैं उनको अगर योग्य घोषित किया गया है जूनियर अकाउंटेंट के लिए, तो केवल वही अप्लाई कर सकते हैं और कोई उसमें योग्य नहीं होगा अप्लाई करने के लिए। तो यहाँ एक फ़ायदा ये रहने वाला है कि जो अतिरिक्त भीड़ है वो आपको नहीं मिलेगी, केवल जो उसके एलिजिबल जो candidates रहेंगे उन्हीं को आपको सामना करना पड़ेगा, उन्हीं का कंपटीशन के अंदर। चलिए ये तो हो गया परिचय इसका कि CET क्या है। अब देखिएगा प्रभाव क्या पड़ेगा। सबसे पहला, भर्तियों में सिर्फ वही लोग आवेदन कर पाएंगे जिन्होंने CET में निर्धारित अंक प्राप्त किए। अभी अभी बात कर रहे थे कि अतिरिक्त जो भीड़ है वो आपसे रूबरू नहीं हो पाएगी, आपकी कंपटीशन में केवल वही लोग रहेंगे जिन्होंने CET में उस कैटेगरी में अंक प्राप्त किए हैं। तो ये ये अच्छी बात हो गई। अब दूसरी बात क्या हो गई, हालांकि एक नुकसान भी है, फायदे ही फायदे नहीं है, हर एक चीज़ के प्रोज और कॉन्स दोनों होते हैं। तो यहाँ पर इसका जो नुकसान है वो क्या हो गया कि एक अतिरिक्त एग्जाम और देनी पड़ेगी अब स्टूडेंट्स को, कि पहले डायरेक्ट वही एग्जाम देनी पड़ती थी, लेकिन अब यहाँ पर CET यहाँ पर देनी पड़ेगी और उसके बाद जो भी एग्जाम होंगी जिस पद के लिए हम परीक्षा देंगे वो परीक्षा भी देनी पड़ेगी। हालांकि इसका जो सिस्टम है उसमें सुधार कर दिया गया है, अभी आगे देखेंगे कैसे चेंजेस किए गए हैं।
तो देखिएगा, ये थोड़ा नुकसान है कि अब छात्रों को मुख्य परीक्षा के अलावा एक और परीक्षा यानी कि प्रारंभिक परीक्षा के रूप में CET जो एग्जाम है वो भी देनी पड़ेगी। इसके बाद इसका जो स्वरूप है वो क्या रहेगा, बहुविकल्पात्मक परीक्षा होगी, यानी कि आपके सामने विकल्प वाले सवाल आएंगे, चार में से आपको एक टिक करना है, ऐसे एग्जाम जो होगा इसका इस पैटर्न पर होगा और इसमें कोई भी न्यूनतम प्राप्तांकों की सीमा नहीं रखी गई है। ध्यान रखिएगा, न्यूनतम उत्तीर्णांक इसमें नहीं होंगे। अलग-अलग एग्जाम जो होगी, अलग-अलग जो पोस्ट रहेंगी, उनके आधार पर तय किया जाएगा कि इस पोस्ट के लिए इस, यहाँ से लेकर के यहाँ तक जो उत्तीर्णांक है या प्राप्तांक है उनके अभ्यर्थी योग्य है। वो योग्यता का निर्धारण जो नोडल एजेंसी है, जो आरएसएसबी है, उसके द्वारा किया जाएगा, तो ध्यान रखिएगा। उसके बाद आगे देखिएगा नया क्या है इसमें, जो स्वरूप है उसको आसान कैसे किया गया है, किस तरीके से सहूलियत प्रदान की गई है, वो दी गई है वन टाइम रजिस्ट्रेशन से। कैसे भाई, वन टाइम रजिस्ट्रेशन क्या है? इसमें क्या है कि चयन बोर्ड वन टाइम रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया का अनुपालन करेगा, जिसे न सिर्फ इस परीक्षा के लिए बल्कि इसके आधार पर होने वाली अन्य सभी भर्तियों के लिए भी आपको बार-बार नहीं आवेदन करने पड़ेंगे। वन टाइम पासवर्ड आपको मिलेगा और वहां से आप सीधा केवल उस कोड के आधार पर आवेदन कर सकेंगे। तो एक सुविधा हो गई एक तरीके से, अलग-अलग से आपको फॉर्म नहीं भरने पड़ेंगे। ये सारा डेटा आपका ऑटोमेटिकली जो बाकी के फॉर्म्स है वहां रिफिल हो जाएगा। उसके बाद कितने अवसर मिलेंगे, सवाल ये भी होता है कि ये कितनी बार, हालांकि सरकार ने अभी कहा है कि साल में एक बार ये परीक्षा आयोजित होगी और कितने अवसर मिलेंगे इसकी कोई सीमा नहीं है, आप कितनी भी बार दे सकते हैं। तीन साल इसकी वैधता है, ध्यान रखिएगा, थ्री ईयर इसके जो प्राप्तांक हैं उनकी वैलिडिटी जो है वो है तीन साल। अब क्या तीन साल से पहले दोबारा दे ही नहीं सकते? बिल्कुल दे सकते हो। अगर आपको लगता है कि आपके अंक इसमें कम रह गए हैं और मैं अंक सुधार करता हूं तो मैं और दूसरे पदों के लिए भी योग्य हो सकता हूं, तो इसमें आप दोबारा तिबारा जितनी बार एग्जाम होती है तब तक आप इस एग्जाम को दे सकते हैं। तो कोई निर्धारित नहीं की गई है सीमा कि आप इतनी बार ही दे सकते हैं, ये बड़ी अच्छी चीज़ है यहाँ पर। और अब फाइनली कि कौन-कौन सी भर्तियों के लिए CET लागू होगी, यानी कि लगभग 24 पद हैं, उन 24 पदों के लिए CET exam लागू होगी। उसमें से दो श्रेणियां डिवाइड की गई हैं। पहली श्रेणी की बारहवीं पास जो अभ्यर्थी हैं उनके लिए कौन-कौन से पद हैं, और दूसरी जो है वो ग्रेजुएट यानी कि जो ग्रेजुएशन कर चुके हैं, अपना स्नातक कंप्लीट कर चुके हैं, उनके लिए कौन-कौन से पद हैं। तो एक बार देख लीजिएगा, जो बारहवीं लेवल पर है वो कौन-कौन से पद हैं। लैब इंचार्ज, फॉरेस्टर, हॉस्टल अधीक्षक, क्लर्क ग्रेड सेकंड, सचिवालय, पंचायती राज और RPSC के अंदर जूनियर असिस्टेंट, जमादार आदि। ध्यान रखिएगा इन सभी के लिए जो योग्यता निर्धारित है वो है बारहवीं पास यानी कि ट्वेल्थ। उसके बाद जो ग्रेजुएशन लेवल है उसमें रहेंगे Patwari, हॉस्टल अधीक्षक, ग्राम विकास अधिकारी यानी कि वीडीओ। देखिएगा ब्लॉक और विलेज दोनों में अंतर है, ये वीडीओ है वो बीडीओ होता है, ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर, वो अलग होता है प्रोसेस थोड़ा। Deputy jailer, coordinator training, coordinator supervision, supervisor कौन से विभाग में? बाल विकास विभाग में और महिला अधिकारिता विभाग में। जिला उद्योग अधिकारी, मैनेजर इंडस्ट्रियल, उद्योग निरीक्षक, टैक्स सहायक, जिलादार, जूनियर अकाउंटेंट और राजस्व विभाग में टीआरए, इन सभी पदों पर भर्ती के लिए जो योग्यता होगी वो ग्रेजुएशन होगी और समान पात्रता परीक्षा की जो श्रेणी है उसमें ये सभी शामिल किए जाएंगे। तो एक तरीके से थोड़ी खुशखबरी वाली बात है, समान पात्रता परीक्षा में जितने अधिक अंक आपके रहेंगे उतना ज़्यादा आप योग्य रहेंगे सभी जो एग्जाम्स होंगी उनमें बैठने के लिए। और आप सभी को इस समान पात्रता परीक्षा में उत्तीर्ण करने की अग्रिम शुभकामनाएं। धन्यवाद।